Decarboxylation of all six possible forms of diamino benzoic acids yields three products A, B and C. Three acids give a product A, two acids give a product B and one acid give a product C. The melting point of product C is. Now guys, इस क्वेश्चन को आप ये समझिए कि आप समझ रहे हैं, आप कंसेप्ट सीख रहे हैं, ठीक है। आंसर तो ठीक है, लेकिन आप कंसेप्ट समझे इसमें जो मैं आपको समझाने वाला हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स बताऊँगा आपको, ठीक है। सो, जैसे इन्होंने कहा है कि decarboxylation of all six possible forms of diamino benzoic acid, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए डाई अमीनो बेंजोइक एसिड के जो सिक्स फॉर्म्स हैं वे क्या होते हैं, आइसोमर्स। देखिए आप इसको ऐसे बनाइए, मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। अगर अमीन के बजाय OH भी डाल दो या कुछ और ग्रुप भी डाल दो तो आप उसको किस तरह से डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही अच्छा है कंसेप्ट ये वाला। तो फिलहाल सब में सी डब्ल्यू एस तो डाल दो, इसमें सब में सी डब्ल्यू एस डाल दो, ऑब्वियसली बेंजोइक एसिड वाला हो गया है तो सी डब्ल्यू एस डाल दो सबके अंदर। ओके, नाउ आपको दो अमीनो, डाई अमीनो है तो दो अमीन जोड़ने हैं आपको। अब कैसे बनाओगे, पहले एक ही वाली पोजीशन फिक्स कर लो, ठीक है। इसके साथ ये हो गया, ये फिक्स रखा, दूसरी वाली पोजीशन पे आ गया, ठीक है। इसको अगेन फिक्स रखो, ठीक है, यहाँ पे आ गया, समझ में आपको। अगेन इसको फिर मैं फिक्स रखता हूँ, इसके बाद अब ये वाला एन एच टू यहाँ पे मूव हो गया, समझ में आया। यहाँ पे, यहाँ पे था, फिर यहाँ पे था, फिर यहाँ पे था, फिर यहाँ पे था, है ना, समझ आए, आगे आगे बढ़ता जा रहा है। अब कुछ जगह नहीं है। अब क्या करो, अगेन इस वाले एन एच टू के बजाय यहाँ पे एन एच टू डाल दो, बराबर वाले में डालो, ठीक है। अब ये वाला जो एन एच टू था, इसके बाद एक एक्स्ट्रा वाला एन एच टू आ गया, ठीक है, समझ में आया। अब क्या इस एन एच टू को मैं अगले में यहाँ डाल सकता हूँ। अब देखो आप, अगर मैं फॉर एग्जाम्पल इसको यहाँ सी डब्ल्यू एच को यहाँ एन एच टू और यहाँ डालता हूँ, तो अगर आप गौर से देखोगे ये, ये वाला ही हो गया ना, रिपीट हो गया। तो कुल मिला के अब ये रिपीट होने लग गया। तो ये सिक्स वाले हैं आपके जो आपके डाइमिनोबेंजिक एसिड के आइसोमर्स बनते हैं। याद रखिएगा गाइस, अगर मैं एन एच टू के बजाय ओ एच डाल दूं, ठीक है, डाई हाइड्रोक्सी, तो सेम टू सेम बनेगा, बस ओ एच के बजाय यहाँ एन एच टू के बजाय ओ एच से रिप्लेस कर दो और सेम टू सेम आप बनाते जाओगे। समझ में आया गाइस आपको? तो ये क्या हो जाता है, two three diamino benzoic acid. कैसे, इसको वन लो, ये टू थ्री हो गया, ये वन हो गया, two three four, two four हो गया, टू फाइव टू सिक्स, ठीक है। फिर यहाँ पे थ्री three four and three five diamino benzoic acid. तो ऐसे इसके आप नामकरण कर सकते हो। Decarboxylation कर रहे हैं इसका। Decarboxylation का मतलब क्या है? माइनस सी ओ टू कर दिया। कुल मिला के जो सी डब्ल्यू एच ग्रुप है उसको हटा दो, ठीक है। तो आपको मैं बता दूँ Decarboxylation का मतलब क्या है। फॉर एग्जाम्पल ये सी डबल ओ एच है यहाँ पे, और अगर मैं आपको बहुत सारी Decarboxylation की रिएक्शंस होती हैं, आपको मेरे चैनल पे देखना, Decarboxylation सर्च करेगा तो आप समझ में आएगा। तो ये सी ओ टू बस माइनस कर दिया, तो कुल मिला के यहाँ पे बेंजीन बच जाएगा। ऑब्वियसली एच यहाँ जुड़ जाएगा तो सेम ही बात हो गई। तो कुल मिला के आपने सी ओ टू ग्रुप को हटा दिया, ओके, ये बन गया। ना अब क्या कहना है कि decarboxylation of all six possible forms of A, three acids give a product A. अब देखिए एक प्रोडक्ट कौन सा है, तीन एसिड दे रहे हैं। तो अगर आप इसको कंपाउंड को देखें, अच्छा एक चीज देखिए, मैं ना हाईलाइट कर देता हूँ, ये वाला दो एन एच टू बराबर में, दो एन एच टू बराबर में, ये दो हो गए। अगेन ब्लू वाले ये एक एक का डिफरेंस है, अगेन एक का डिफरेंस है, यहाँ एक का डिफरेंस है, ये तीन हो गए। और अगेन फाइनली जो एक ही कंपाउंड बन रहा है ये वाला, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो इसमें आपका ए कौन सा हो गया, ए ये वाला हो गया, ए क्या हो गया आपका ये वाला, समझ रहे हो ना गाइज आप, थोड़ा दोबारा से भी देखना आप इसको और अच्छी तरह समझ में आएगा, ठीक है। और बी क्या हो गया आपका ये वाला, और सी क्या हो गया ये वाला, ठीक है। तो ये बन गए। अब इसमें कहा है the melting point of product C is. Now guys अगर आपको ये सारी थ्योरी जो मैंने अब तक समझाई है वो समझ में आ गई है, तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ये होगा कि ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था। अब देखिए कभी-कभी पता नहीं गाइस इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ऑब्वियसली आपको याद तो रहेंगे नहीं इनके, लेकिन आपको ये समझ में आ जाना चाहिए ए बी एंड सी में जो सी है इसका मेल्टिंग पॉइंट आइडियली सबसे ज्यादा होना चाहिए एन एच टू, बिकॉज इसमें अगर आप देखें ये एक सिमेट्रिक पोजीशन में दिख रहा है आपको, ठीक है। एन एच टू इधर हो गया, एक एन एच टू इधर हो गया, और लेकिन इसमें थोड़ी सिमेट्री नहीं है, ठीक है। तो सिमेट्री की वजह से पैकिंग इसमें एफिशिएंसी ज्यादा हो जाती है और इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो सबसे ज्यादा होगा, मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा। तो सबसे ज्यादा जो टेम्परेचर है उसमें 142 है, डी हो गया आपका आंसर। नाउ अगेन गाइज ये थोड़ा हिट एंड ट्रायल वाला है, लेकिन जो इस क्वेश्चन के पीछे प्रैक्टिस करने के पीछे आपका जो मेन मोटिव हो जाएगा वो ये हो जाएगा कि आपको ये चीजें समझ में आ जानी चाहिए। सो आई होप गाइज आप ये चीजें थोड़ी बहुत समझ पाए होंगे, ठीक है, जो मैंने समझाने की कोशिश करी। पैकिंग अगेन आपको बता देता हूँ, जैसे ये है फॉर एग्जाम्पल एक कंपाउंड आपका ये है और एक कंपाउंड आपका ये वाला है, तो एक के ऊपर अगर ये वाले कंपाउंड जोड़ेंगे तो ये अच्छी तरीके से सेट हो जाएँगे, लेकिन ये वाले कंपाउंड एक दूसरे के ऊपर प्रॉपर तरीके से सेट नहीं होते, गैप्स रह जाते हैं, ठीक है। तो ये अच्छी तरह पैक हो जाते हैं, leading to a high melting point, ठीक है। तो ये रीजन हो जाता है, option number D is your correct answer.